हाय फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल fasal farmers तक में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। किसान भाइयों, यदि आपकी गेहूं या किसी वैरायटी में गेहूं आड़ा गिरने वाली समस्या हो तो उसे कैसे निपटा जाए। किसान भाइयों, यदि आपकी गेहूं की वैरायटी में आपने देखा होगा ज़्यादा बढ़वार होने के वजह के कारण आड़ा गिरने की या नीचे गिरने की समस्या रहती है, तो उसकी बढ़वार को मेंटेन करने के लिए pgr का स्प्रे करते हैं। ये कब करेंगे, कौन सी स्टेज पे करेंगे गेहूं में, तो ये कौन-कौन सी किस्मों पे करेंगे अपन ये भी देखेंगे। किसान भाइयों, जब फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है या फ्लावर्स ड्रॉप की ड्रॉपिंग की समस्या होती है या कंद बनने वाले होते हैं, तब उस समय अपन pgr का प्रयोग करते हैं। तो गेहूं में अपने को पहला जो स्प्रे करना है ये lihocin का basf का है ये, तो इसकी कितना डोज देखेंगे, कौन-कौन से टेक्निकल ये भी अपन देखेंगे। पहला स्प्रे अपने को 50 से 55 दिन में करना है किसान भाइयों। और मैं आपको बता दूं, फसल की अनचाही वृद्धि को रोकता है, वनस्पतिक विकास और प्रजनन प्रणाली को बढ़ाने के लिए अनुशासित है। यहाँ एक पौधे विकास नियमक उत्पादन में वृद्धि करता है, फल फूलों की संख्या में वृद्धि करता है, वो फसलों को हरी भरी रखता है। किसान भाई, हरी भरी फसल रहेगी तो प्रकाश संश्लेषण ज़्यादा होगा, तो अपना वैसे ही प्रोडक्ट उत्पादन बढ़ेगा। सबसे पहले 50 से 55 दिन में करना है, करना है जिस समय अपने गेहूं में पहली गांठ बन रही हो। भारी मिट्टी में जहाँ हो दिखे बढ़वार वहीं पर करें, और फुटाव ज़्यादा हो या घास की तरह अपने को पौधा दिखाई दे। किसान भाइयों, यदि आपने ओवरडोज दे दिया है तो भी अपने को गेहूं में करने की आवश्यकता रहती है। और मैं आपको बताऊँ, ये उन किस्मों के लिए मैक्सिमम यूज किया जाता है जैसे डी डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन, डी बी डब्ल्यू एक सौ सत्तासी, क्योंकि ये बढ़वार मैक्सिमम लेती है। और एक जो करना अपने को 80 दिन पे करना है, ध्यान रखना। टेबुकोनाजोल एक फंगिसाइड है, इसमें 10% सल्फर पैंसठ परसेंट, ये भी अपने को उसके साथ यूज करना है, क्योंकि यदि पौधे में बीमारी रहेगी तो पौधा उत्पादन में कमी आएगी, तो अपने को फंगिसाइड भी लेना है। ये स्वाधीन का फंगिसाइड है, तो ये अपन लास्ट में देखेंगे कितना लेना है। ये बीमारी को, बीमारी आने से भी बचाता है, तो अपनी वैसे ही उत्पादन बढ़ेगा यदि अपने पौधे में बीमारी नहीं रही, रहेगी तो।
किसान भाइयों, बढ़वार को रोकेगी ये दोनों तरह टेबुकोनाजोल और प्लस में lihocin का। इसमें जो टेक्निकल है आप देख सकते हैं, lihocin में क्लोरमेक्टवेट क्लोराइड पचास परसेंट एस तो अपने को ये जिसमें भी कंटेंट मिले, कोई सा भी कंपनी का हो, तो आप वो pgr ले सकते हैं। टेबुकोनाजोल वही कंटेंट lihocin वाला दोनों को मिक्स करेंगे और स्प्रे करेंगे। तो इससे क्या बेनिफिट रहेगा, दोनों को मिक्स करने पे जो गेहूं का अंदर से होलो जो तना रहता है वो अंदर से धागे बन के तना भर जाएगा, तना मजबूत हो जाएगा, बांस की तरह रहेगा तो पौधा गिरेगा नहीं, तो अपना उत्पादन बढ़ेगा। वो हल्की ज़मीन पे स्प्रे ना करें। और अपने को कितना डोज लेना है, 150 लीटर पानी, 170 लीटर पानी लेके 250 एम एल प्रति एकड़ और 300 ग्राम फंगिसाइड, कौन सा भी ले आप फंगिसाइड। इसके बाद में अपने को स्प्रे कर देना है। तो इससे किसान भाइयों बेनिफिट ये रहेगा, यदि आपके पौधे में कोई सी बीमारी होगी तो फंगस वाली, तो वो समाप्त हो जाएगी और आपके उत्पादन में वृद्धि होगी। मैं आपको बता दूं, जो वैरायटी 150 दिन से ऊपर की है उसी में अपने को स्प्रे करना है, ज़रूरत रहती है, क्योंकि जो पछेती या फिर मध्यम अवधि या कम अवधि वाली वैरायटी होती है वैसे ही वो बढ़वार नहीं लेती है, तो उसमें आप यूज ना करें। और अपना जब पौधा मैक्सिमम टाइम का हो जाए या फिर ज़्यादा बढ़वा ले मैक्सिमम सॉरी, तो उस समय इसको यूज करें। किसान भाई ओवरडोज दे देते खाद का, वो ज़्यादा खाद पानी के कारण भी गेहूं की बढ़वार बढ़ जाती है, तो पौधा आरा गिरने की समस्या रहती है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए pgr का आप जरूर स्प्रे करें। इस वीडियो को दूसरे किसान भाइयों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी समय रहते जानकारी मिल सके। इस इस प्रकार की खेती बाड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks watching video friends.